जब हम अपने टीनेजर वाले स्टेज में होते हैं तो हमारा लाइफस्टाइल बिल्कुल ही अलग होता है, क्योंकि हमें बहुत सारी चीज़ें चेंजेस होती हैं हमारे बॉडी में और बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो करने का भी मन करता है। इसकी वजह से टीनेजर वाली लाइफ तो नहीं, लेकिन आगे हमें लाइफ में बहुत ज़्यादा ये सारी चीज़ें अफेक्ट करती हैं। तो ऐसा ना हो, इसीलिए मैं आप लोग के साथ कुछ हैक्स एंड कुछ टिप्स अपने शेयर करूँगी आप लोग के साथ जो मैंने अपनी टीनेजर लाइफ में फेस किया था और मैं नहीं चाहती कि आप भी फेस करो। So the most important tip is your hairs. हम अपने टीनेजर वाले टाइम में हमारे एक ऐसा फेज़ होता है जब हम अपने बालों पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते हैं और जब तक हम थर्टी फोर्टी ईयर्स के होते हैं तब तक तो हमारे बाल बिल्कुल ही डैमेज हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा हेयर फॉल होता है। तो सबसे most important thing is to wash your hairs और अपने बालों में कोई भी कंडीशनर यूज़ मत करिए। कोई भी आप शैम्पू यूज़ करते हो तो चेक कर लीजिए वो क्रुएल्टी फ्री हो। अगर आप चाहते हैं थोड़े बहुत भी आपके बाल शाइनी रहे तो आप एक सीरम यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अब मार्केट में बहुत सारे सीरम्स आते हैं लेकिन बजट फ्रेंडली सीरम मिलना बहुत मुश्किल है, तो आप ये लिवॉन का सीरम ट्राई कर सकते हो। टीनेजर के लिए बजट फ्रेंडली भी है, साथ ही साथ बालों को बहुत ही ज़्यादा शाइनी बना देता है। और अपने सिर्फ और सिर्फ टिप्स में लगाइए, रूट में बिल्कुल भी सीरम को लेकर नहीं जाना है। और अपने कोई भी ब्लो ड्राई यूज़ मत करिए, हमेशा नेचुरली बालों को ड्राई करिए। नेचुरली बालों को ड्राई करोगे तो बालों को वॉल्यूम भी मिलेगा, साथ ही साथ बाल डैमेज भी नहीं होंगे। अब टीनेजर में ना हमें बहुत ज़्यादा एक मन करता है कि हमारे भी बाल बाकियों की तरह स्ट्रेट हो, क्योंकि मुझे भी ये चीज़ लगता था और मैं बहुत ही ज़्यादा हेयर स्ट्रेटनिंग, हेयर कर्लिंग और हेयर स्टाइल करती थी, जिसकी वजह से मेरे बाल बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाते थे। तो हीट आपको बिल्कुल बालों में यूज़ नहीं करना है, instead of use a good comb, और जिसमें बहुत ज़्यादा स्पेस हो कुछ इस तरीके के आप कोम्ब यूज़ करिए। इसके अलावा आप वुडन कोम्ब भी यूज़ कर सकते हो, जो लकड़ी वाली आती है, वो भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है एंड आपको उससे नेचुरल स्ट्रेट का भी इफेक्ट मिलेगा। नेक्स्ट जो इम्पॉर्टेंट स्टेप है वो अपने फेस को क्लीन करना। जब मैं टीनेजर थी तो मेरी मम्मी बिल्कुल मना करती थी फेस वॉश को यूज़ करने के लिए। उन्हें लगता था कि फेस वॉश स्किन को ख़राब करती है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मे भी हो सकता है उन्हें इस चीज़ के बारे में नहीं पता हो, लेकिन two time in a day face wash use करना बहुत ज़रूरी है। मैं यूज़ नहीं करती थी, इसलिए मेरी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहती थी। आपको फेस वॉश बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। आपको two times in a week deeply exfoliate करना है अपने स्किन को, क्योंकि जब हम टीनेजर होते हैं तो हमारे जो नोज़ के पोर्स होते हैं वो थोड़ा थोड़ा खुलने लग जाते हैं, जिसकी वजह से जितने भी बाहर के पॉल्यूशन और डर्ट्स ये सब हमारे नोज़ में बैठ जाते हैं, जिसे हम ब्लैक हेड्स भी कहते हैं। और बहुत सारे लोगों को वाइट हेड्स की भी प्रॉब्लम होती है, स्पेशली ऑयली स्किन को। तो आपको two times in a week scrub बिल्कुल यूज़ करना चाहिए। मार्केट में बहुत सारे स्क्रब है तो आप किसी में भी इन्वेस्ट कर सकते हो। और ये वाला जो स्टेप है ना, ये तो हमारी दादी नानी के ज़माने से चलता आ रहा है, वो है मुल्तानी मिट्टी का फेस पैक। ये मैं अपने टीनेजर में यूज़ करती थी, मैं बिल्कुल भी झूठ नहीं बोलूँगी। फेस वॉश यूज़ नहीं करने मिलता था, लेकिन ये ज़रूर करती थी। मुल्तानी मिट्टी को आप बालों को स्ट्रेट करने के लिए भी शैम्पू करने से पहले यूज़ कर सकते हो, और फेस के लिए, बॉडी के लिए, सबके लिए मुल्तानी मिट्टी बहुत ही अच्छी है। ये मास्क बहुत ही इफेक्टिव है। इसमें बस आप रोज़ वाटर ऐड कर दीजिए, एलोवेरा जेल ऐड कर लीजिए और उसे तब तक वॉश मत करिए जब तक वो अच्छे से ड्राई ना हो जाए। अब हम अपने नेल्स का भी केयर कर लेते हैं जब तक हमारा फेस ड्राई होता है। तो आप नेल्स जैसे कि देख सकते हो बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे है, तो अगर आप कॉलेज वगैरह जाते हो तो थोड़े से नेल्स बिल्कुल शॉर्ट ही रखा करिए ताकि किसी को चोट वोट ना लग जाए।
तो नेल्स को कट करती हूँ मैं। नॉर्मली जो मेरे नेल्स होते हैं उनको मैं कट करती हूँ, लेकिन जो बड़े वाले होते हैं उनमें उसको मैं सीज़र से ही कट करती हूँ क्योंकि शेप अच्छा मिलता है। और मैं नहीं चाहती हूँ कि अगर मेरे नेल्स बड़े हैं तो मैं पूरा ही उनको छोटा कर दूँ, तो इसलिए मैं सीज़र यूज़ करती हूँ। आप देख सकते हो कि फेस बिल्कुल क्लीन हो गया है।
स्किन
केयर हेयर केयर के साथ साथ ओरल केयर करना भी बहुत ज़रूरी है।
ताकि
आप फ्रेश ब्रीथ कर सको एंड आप बिल्कुल कॉन्फिडेंट रहो while you are talking with someone. भले ही आप दिन में दो बार ब्रश करते हो, लेकिन एटलीस्ट अगर आप किसी मीटिंग में जा रहे हो तो एक बार ब्रश करके ज़रूर जाए। अपने फेस में एक अच्छा टोनर यूज़ करिए। रोज़ वाटर सबसे ज़्यादा इफेक्टिव एंड सबसे ज़्यादा अच्छा है, तो रोज़ वाटर आप इन्वेस्ट कर सकते हो, मार्केट में बहुत सारे मिलते हैं। बेस्ट सिंपल का ये मॉइस्चराइज़र है फॉर टीनेजर। टीनेजर हो आप तो बहुत ज़्यादा आप एसिटिक और नाइसिनामाइड वगैरह में इन्वेस्ट ना करिए, केमिकल एक्सफोलिएट ना करिए, बिल्कुल एक काइंड मॉइस्चराइज़र ख़रीदे खुद के लिए, ये बिल्कुल बेस्ट है, बजट फ्रेंडली भी है, साथ ही साथ स्किन को बहुत ग्लोई रखता है। सनस्क्रीन बिल्कुल भी आपको स्किप नहीं करना है, क्योंकि मैं तो जानती भी नहीं थी अपने टीनेजर टाइम पे कि what is sunscreen. आज जब पता है तो मैं हर टू आवर्स में अपने सनस्क्रीन को वेयर करती हूँ, जो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, इसे आप स्किप मत करिए। मार्केट में बहुत सारे सनस्क्रीन है, नो वाइट कास्ट वाली ही लीजिए और fifty P A plus plus वाली ही लीजिए। सब कुछ करने के बाद अंडर आर्म्स की भी केयर करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि समर में बहुत ज़्यादा बैड ओडर और स्वेटिंग भी हमें होती है।
क्योंकि
तो आप शेव करने के लिए हमेशा एलोवेरा जेल का यूज़ करिए। वैक्स वगैरह में ज़्यादा इन्वेस्ट मत करिए, क्योंकि आप टीनेजर हो तो आपको थोड़ा बहुत हर्ट भी हो सकता है उन सभी चीज़ों को यूज़ करने के लिए। आप वीनस का ये सेवेंटी रुपीज़ की रेज़र आती है, इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। आप ऑफलाइन ऑनलाइन हर जगह अवेलेबल होती है, तो आप इसमें ही इन्वेस्ट करिए अपने अंडर आर्म्स को शेव करते रहिए वीक में दो या तीन बार, जितने भी आपके हेयर ग्रोथ है उस पर डिपेंड करती है। एंड वेट वाइप से क्लीन कर लीजिए।
आप
आफ्टर that एक मॉइस्चराइज़र यूज़ करिए, जो भी आप हैंड क्रीम और बॉडी क्रीम यूज़ करते हो उसी को ही आप अपने अंडर आर्म्स में लगाइए और उसे थोड़े देर के लिए ड्राई होने के लिए इस तरीके से छोड़ दीजिए। उसके बाद आप खुद फील करोगे कि बिल्कुल भी जो बैड ओडर थी वो सारी चली। आपके लुक को इन्हांस करने के लिए ज़्यादातर आप ब्लैक टॉप्स में इन्वेस्ट करिए या ब्लैक ड्रेसेस में इन्वेस्ट करिए।
गई।
हर एक स्किन टोन पर बहुत प्यारी लगती है। नाउ अब टीनेजर में सबसे ज़्यादा जो मिस्टेक्स हम करते हैं वो है सामने वाले जो करती है ना, हमारा मन करता है वही करने का। तो रेड लिपस्टिक लगाने की जगह आप ज़्यादातर लिप बाम्स यूज़ करिए और उसी को अपने चीक्स में और अपने लिप्स में लगा लीजिए, आपका काम हो जाएगा। और उसे अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए ताकि एकदम नेचुरल सा लुक आए और फ्रेश लुक आए। डजेंट मैटर सामने वाली रेड लिपस्टिक में कैसी लग रही है, लेकिन वो simply pretty and confident feel करना है। अब ये एक ऐसा पार्ट है ना जो हर एक टीनेजर को बहुत ज़्यादा पसंद होता है, मुझे तो आज भी बहुत ज़्यादा पसंद है, वो है परफ्यूम। लेकिन अफोर्डेबल परफ्यूम तो मार्केट में मिलना इतना ही मुश्किल हो गया है जैसे इंटरनेशनल मेकअप ब्रांड्स। तो हमें परफ्यूम लॉन्ग लास्टिंग भी चाहिए, अफोर्डेबल भी चाहिए, अब सब कुछ तो एक में मिल नहीं सकता है, तो हमें चाहिए बस एक वैसलीन। वैसलीन को आप अपने पाम में इस तरीके से लगा लीजिए और उसे टैप टैप कर लीजिए, उसके ऊपर आप स्प्रे कर लीजिए अपना परफ्यूम। परफ्यूम जहाँ दो घंटे चल रहे होंगे ना, वहाँ आपके पाँच से दस घंटे चल सकते हैं परफ्यूम, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा उसको लॉन्ग लास्टिंग बना देता है। हमें बहुत कुछ अटेंड करना होता है कॉलेज वगैरह, तो उसके लिए लॉन्ग लास्टिंग परफ्यूम होना बहुत ज़रूरी है, तो आप ये हैक ज़रूर ट्राई करिएगा। अब एसेसरीज़ के लिए आप बहुत ज़्यादा ताम झाम मत पहन लीजिएगा, ऐसा नहीं कि गले में भी पहन लिया, इयरिंग्स में भी पहन लिया, जिसमें भी जाइए डेंटी पीसेस में जाइए, जैसे कि ये वाले जो शेल वाले इयरिंग्स हैं ना, आपको आराम से मार्केट में ट्वेंटी थर्टी रुपीज़ में मिल जाएंगे, बहुत अफोर्डेबल मिलते हैं और आपको ये बहुत स्मार्ट लुक भी देते हैं।
और
ज़्यादा स्मार्ट लुक खुद को देने के लिए एक वॉच ऐड कर लीजिएगा, आप सिंपली कॉन्फिडेंट फील करोगे खुद में।
और
और इफ़ you want तो आप कोई न्यूड लिपस्टिक्स ऐड कर सकते हो अपने लुक को नेक्स्ट लेवल करने के लिए। रेड लिपस्टिक की जगह आप न्यूड लिपस्टिक ज़्यादा यूज़ करिए।
अब हमारा
हमारा ये भी मन करता है कि हम कलरफुल नेल पेंट लगाएं, लेकिन वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं, तो आप न्यूड नेल पेंट्स में जाइए अगर आपका मन है तो। अदरवाइज़ अपने नेल को आप ज़्यादातर सिंपल ही रखिए। बट अगर आपको मन है लगाने का तो आप न्यूड नेल पेंट्स में जाइए। न्यूड नेल पेंट्स में बहुत सारे ऑप्शन मार्केट में मिलते हैं। आप अपने स्किन कलर के अकॉर्डिंग ही लगाइए, मतलब चूज़ करिए। आप अपने नेल पेंट्स को लगा के चेक कर लीजिए कि वो आपके नेल्स पे कैसे लग रहे हैं और जो आपके नेल्स पे सूट करे आपके स्किन टोन के अकॉर्डिंग आप वही चूज़ करिए।
वही।
That's it for today's video. I hope आपको वीडियो हेल्पफुल रही होगी। जितने भी हैक्स मुझे लगे कि मैं इसके अंदर कवर कर लूँ, सारे हैक्स मैंने कवर कर लिया। पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। आप सभी से अपने नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ। Till then bye bye, take care.